नमस्कार, इस वीडियो में हम सिजिजियम जम्बोलियम होम्योपैथिक दवा के उपयोग को समझेंगे कि कौन से लक्षण में इस दवा का सेवन किया जाता है। तो आइए देखते हैं। सिजिजियम जम्बोलियम दवा जामुन के गुठली से बनती है। यह दवा प्लांट किंगडम से बनी हुई मेडिसिन है। इस दवा का पेंक्रियाज सेल पर गहरा असर होता है और इंसुलिन बढ़ाने का काम करता है। यह चीनी मिले बहुमूत्र की बहुत अच्छी दवा है। अगर पेशाब में चीनी अधिक आता हो तो ऐसे में यह दवा रामबाण का काम करता है। अगर रोगी को बार-बार तेज़ प्यास लगती हो, कमजोरी और सुस्ती बनी रहती हो, रोगी दुबला होता जाए, बार-बार पेशाब लगता हो और पेशाब अधिक मात्रा में निकलता हो, शरीर में घाव बन जाता हो, पेशाब में चीनी की अधिकता हो और रोगी बहुत कमजोरी महसूस करता हो तो आप सिजिजियम जम्बोलियम क्यू, यहाँ क्यू का अर्थ है मदर टिंचर, कि 10 से 15 बूंद आधे कप पानी में डालकर दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और शाम में करीब 3 महीने तक सेवन करें, आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। सिजिजियम जम्बोलियम के कुछ मुख्य लक्षण की भी चर्चा करते हैं। इस दवा के लक्षण में रोगी को बहुत प्यास लगती है, हर 10 से 15 मिनट में उसे पानी पीने की इच्छा होती ही है। रोगी दुबला होता जाता है, खाना अच्छा खाता है, फिर भी दिन पे दिन वजन घटता जाता है। रोगी को बहुत कमजोरी महसूस होती है, बार-बार पेशाब लगता है, पेशाब अधिक मात्रा में होता भी है। रोगी को बार-बार भूख लगती है, कुछ न कुछ उसे खाते रहने की इच्छा होती है। रोगी को जलन भी महसूस होती है, ऊपरी शरीर में दाह जैसा लगता है। रोगी शरीर में सुई गरने जैसा अनुभव करता है। मधुमेह है तो यह दवा लाभ करेगा। मधुमेह के साथ अगर घाव बन जाता हो, स्किन में छाले हो जाए तो इस दवा को जरूर याद करें। बताया गया लक्षण मिले तो आप सिजिजियम जम्बोलियम क्यू पोटेंसी की 10 से 15 बूंद आधे कप पानी में डालकर दिन में 3 बार सुबह, दोपहर, शाम करीब 3 महीने तक जरूर लें, आपको आशातीत लाभ मिलेगा। सभी दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पे मिल जाएगा। अगर आपको समझने में किसी तरह की परेशानी है या आप ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं तो मेरे WhatsApp number nine double zero six two four two six five eight पे संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी पुराना रोग है जो ठीक नहीं हो रहा तो आप कमेंट में उस रोग के बारे में बताएं। अगली वीडियो में उस रोग की होम्योपैथिक दवा के बारे में बताया जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।